चेहन दोस्तों स्वागत है आपका हमारी ट्रीम चाप भी ठंकित पर दोस्तों ये मेरा पहला वीडियो जिसमें मैं अपना फेस दिखा रहा हूं अभी तक हमने कोई वीडियो में फेस नहीं दिखाया हुआ है अब आज से हम एक शुरुबात करने जा रहे हैं चुकि अभी SSC सीजल ने पैटर्ण चेंज किया है अब उस इंसाफ से इसमें कंप्यूटर की जो है डिमांड की गई है इसमें कंप्यूटर के काफी क्वेस्चन आपके दिखने के मिलेंगे और ये कंपल सरी भी कर दिया गया है तो कंप्यूटर एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है आ और समय के साथ-साथ आपको कंप्यूटर की जानकारी होना भी जरूरी है तो दोस्तों मैं आपको बता दूँगा तो चलिए बेवें आप यह इस पहले डिसकस कर लेता हूं क्यार्ण हूं यहां पे शुरू करता हूँ अगर आपको अपने रीजो Lee вз देखा ही हो गया यहाँ पर टीर टुका तो यहां पर देखेंगे तो मैपन ले लेता हूं इससे आपको सम्झाने में थोड़ा सा आसानी रहे कि यह आपने दिहान दिया कि यहाँ पर देखिए नमबर आप क्वेश्चन 20 देखने को मिले होंगे और एक क्वेश्चन यहां पर तीन नमबर का है तो बीश तेन साड़ यानि साठ नमबर के आपके टोटल यहां पर यहां पर कंप्यूटर पूछा जा रहा है जिसके लिए आपको यहां पर 15 मिनिट का टाइम दिया जाएगा चलिए मैं यहां पर डिटेल में आपको दिखाता हूं यहां पर देखिए वही चीज मैंने यहां पर अलग से लगाई हुए है यहां पर देखिए कंप्यूटर नॉलेज माडियूल 20 क्वेश्चन आपके रहेंगे तीन नमबर के एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो बीश ते साथ साथ नमबर का यहां पर कंप्यूटर आने वाला है टाइम आपको यहां पर 15 मिनिट रहेगा अगर कंप्यूटर पूछने वाला है तो बता दें जो यहां पर बनाया गया है दोस्तों यह तरह से कि यहां पर लगबबग सारी चीजें कंप्लीट यहां पर कवर की गए हैं अगर आपने 3C का कॉर्स किया हुआ है और पढ़ा हुआ है तो आपका यहां पर काफी चीजें कवर हो जाएंगी पिर पिर अगर जो कवर उस्समे नहीं होती है यहां पर आपको सारी कुछ बताओंगा तो चलिछें यहां पर देखते हैं पहले यहां पर कंप्यूटर बैसिक में और अर्णाजेसृत्टर यहां पर सबसे पहले हैं का ठाहिभा हुगा और कंप्श्फणा और की सलय कोर्常 डिवाइस क्या है जिससे आप देख पा रहे होंगे मैं यहां पर यह चीजे पैन से लिख रहा हूं यह मेरी लाइट पैन है जिसे स्टैलस बोला जाता है इसके तुरूच आप इस पैन जो है कंप्यूटर में इंपूट करते हैं जिसे देखिए मेरे हाथ में है आप दिख र कंप्यूटर में मूरी होई होती है हडक एसेसडी सीसाज जिककाउगा अफको साब कहांफ पर लोगों ने बहुत देखा होगा है चीज़े आपको यहां पर हाड में दिखाऊंगा आपको विजुवल एकदम प्रेक्टिकल करागे किस तरह से कुन चीज होती है इसका प्रयोग कैसे होता है मैं सब कुछ आपको दिखाऊंगे मेरे पासरी चीज़े मौजूद हैं उसके बाद मेमोरी और्गनाइजेशन आप ईपासरी प्रयोग किया जाता है यहां पर दिया गया मेमणास अब इसमेड़ चीज़े लगाते हैं इसमें ऊस्ध मेल mále होते हह इसके बाद पर दिखा होते हैं। यह तो यहाँ पे Internet Explorer के झाना ज्म जाना ताहँ इसका परियोक ही होता है उसके बाद怎麼 चलाने सीसमें जान करें रहे कि सट इभड की बोर्ड और कीबोर्ड किéndए सne 4 जाता है वह इसमें सिखाया जाता है जैसा कि और यहां पर इस शेलर क्या हुई अगर मुझे यह रट कराना होगा तो मैं अपने की बोड से एफाइब प्रेस करूंगा एफफाइब तो यह साथ कुछ होते हैं पौर्पॉरे प्रेंद में स्लाइड को रन करने के लिए तो इस सुलाइट्टर अप अपर सॉप्ट्ट्वेर विंडोज आपर टिंग शिस्टम इंक्लोडि सिस्टम में पड़ा हुआ है विंडोस टेन तो यह विंडोस अप्रेटिंग सिस्टम हो गया कि देखिए विंडोस अप्रेटिंग सिस्टम यानि इसे बोला जाता है इंक्लोडिंग बेसिक आप Microsoft Office like MS Word Microsoft Office में बहुत सारे package होते हैं MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, MS Access, MS Outlook तो यहां पर बेसिक यहां पर तीन दिया हुआ है MS Word, MS Excel और MS PowerPoint यह देखिए हमने जिसमें यह स्लाइड बनाई हुए है यह PowerPoint है, आप यहां पर देख पा रहे होंगे, यह जो यह दिख रहा है, यह PowerPoint में हमने स्लाइड बनाई हुई है, यह देखिए PowerPoint दे रहा है, उसके बगल में है MS Word, यह है MS Word और इसी तरह MS Excel होता है, जिसमें हमारे जो है, डाटा सी टूइट बनाई जाती हैं, जो काफी चीज इमेल, यानि इंटर्नेट और इमेल के साथ आप क्या-कार कर सकते हैं, वो यहां पर आपको सीखने को मिलेगा, इसमें वेब बराउजिंग है, वेब बराउजिंग क्या होता है, इंटर्नेट पर कोई चीज, आपको टाइप करना हो, और स़र्चिंग, डाउनलोडिंग, इंटरनेट से कोई चीज आपको डाउनलोड करना, इंटरनेट पर अपलोड करना, डाउनलोड करने का मतलब इससे होता है, कोई वीडियो डाउनलोड करना मतलब आप इंटरनेट के थो उस वीडियो को या उस फाइल को अपने पास रखना तो यह डाउनलोडिंग हुआ, और पर इसमें इमेल की जब हम आपको बताएंगे तो डिटेल में आपको बतारीं जानकरी देंगे फिर ये बैंकिंग आ गया आज कल बैंकिंग का सिस्टम बहुत ज़्यादा तेज से चल लाएं तो किस तरह से बैंकिंग का प्रोसेस किया जाता है आनलाइन ट्रांजिक्शन किस किस तरह किया जाता है किस तरह से से शेफ आप युट कर सकते हैं इससारेट चीजें हम आपको बताएंगे इंट्रेनेट बैंकिंग क्या है डेविड कार्ट से पेयमेंन करते हैं सब सारी चीजे हम इसमें आनेंगे E-commerce तो सिब्सके बाद बेशी का फेक नेट्वार्किंग नेट वर्क नेसे Тारु नोड गर्टी जो आज कल हो रहा है उससे उससे अब उससे बश सकते हैं Exodus प्रभावित करते हैं मैं नुकसान पहुंचाते हैं हमारी फाइलों को चोरी किया कर लिया ती है अपने हैकिंग बहुत सुना होगा गिनका चैनल हो गया है तो क्या होता है उसमें आपका कोई न कोई डाटा जो है वो लोग चांड जाते हैं तो उसके थुरू लोग एकसेस कर पर कि दो अचिरा है तो यहां पर तो सले बस इतना ही था इसके बाद थैंक्यू है बाखी से लेबास हमने पूरा डिसक्रस कर लिया है अब हम एक एक टॉपिक पर लेके वीडियो आएंगे चुकि यहां पर यहां पर तुझ आपको चार ही पॉइंट में दिया हुआ है यहां पर एक दो तीन चार इसके अंदर जो चीजे हैं अगर हम एक एक दिन जो थेवरीक अंपलीट हो इसके साथ साथ आपका उसमें यह भी पता चले किस तरह से कुष्चन इसमें बनते हैं तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक के लिए चैनल पहना है सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिज करता है